नमस्कार दोस्तों, यूपीवीसी विंडोज़ ट्रेनिंग सीरीज़ में हम आपको विंडो का स्क्वायर फीट रेट और कोटेशन कैसे निकालते हैं बता रहे थे। तो ये फाइनल वीडियो है जिसमें हमारे पास एक एग्जांपल है और जो नंबर्स हमने लिया था। तो एग्जांपल में हमने क्या किया है, आपके पास एक वन बाय वन, एक मीटर बाय एक मीटर, मतलब एक मीटर हाइट और एक मीटर विड्थ की विंडो का हमने एग्जाम्पल दे के बताया है, हैं। और ये जो सारे हमने रेट निकाले हुए हैं ना, तो ये थ्री ट्रैक की जो हम प्रोफाइल यूज़ करते हैं वो टी सी साठ एक सौ बारह है। अगर आपको ये देखना है कि टी सी साठ एक सौ बारह का एक मीटर में कितना किलो होता है, तो आप हमारा प्रोफाइल वीडियो टी सी sixty एक सौ बारह का देख सकते हैं। इसमें जो सेस लगता है वो T C sixty hyphen five है, हैं। और इसके लिए भी आप T C sixty hyphen five का देख सकते हैं कि एक मीटर में कितना किलो है। उसके बाद आपको ये समझ में आएगा। तो मतलब ये पाँच छः वीडियो अगर आपने देखे हैं तो आपको ये वीडियो समझ में आएगा सीधा सीधा रेट, वरना वैसे भी आपको पता लगेगा। क्योंकि जब हमने पहला वीडियो बताया था, हमने बोला था कि फ्रेम में आप wastage का टेन परसेंट कस्टमर से ही लेते हो। तो जो आपकी ये वन मीटर बाय वन मीटर से हमारी फ्रेम की लेंथ आई थी उसमें टेन परसेंट जुड़ा हुआ है और जीआई में थ्री परसेंट कम है। अगर कोई कन्फ्यूज़न है तो डिस्क्रिप्शन में पुराने प्रीवियस वीडियोस देखिए, इससे रिलेटेड आपको पता लगेगा कि जीआई का तीन परसेंट कम क्यों है, फ्रेम का टेन परसेंट ज़्यादा क्यों है। उससे जब हम एक बाय एक मीटर विंडो का रेट निकालते हैं तो ग्यारह सौ तिरासी तो हमारा फ्रेम का आ, पैसे आते हैं, ग्यारह सौ तिरासी रुपये फ्रेम में जाएंगे। फ्रेम की जीआई में तीन सौ चौंसठ जाएंगे, सैस में जाएंगे अट्ठारह सौ दस, सैस की जीआई में जाएंगे पाँच सौ छियासठ हैं। और गिलास में, क्योंकि ये सारे साइजेस निकालने हैं हमने आपको बताए हुए हैं, इससे आपको गिलास का साइज़ भी पता लगेगा। और अगर नब्बे रुपये स्क्वायर फीट आपका प्लेन टफन गिलास है तो नौ सौ अड़सठ रुपये का आएगा। और बीडिंग ये ये खिड़की की साइज़ का, और बीडिंग आपकी तीन सौ तीस आएगी वन बाय वन मीटर के लिए। और इंटरलॉक पचास का, रोलर वगैरह हैंडल मिला के पाँच सौ के, और जो आपकी नेट लगेगी वो एक सौ सात की, और लेबर कॉस्ट ही हमने इसमें इंक्लूड करी है, क्योंकि मशीन कॉस्ट और इलेक्ट्रिसिटी ये जो दो कॉस्ट हैं ये आप लास्ट में इंक्लूड करते हैं। तो हमने आपको वीडियो में बताया था कि भाई आप इसको कुछ फिक्स्ड कॉस्ट के उसमें ले लीजिए, स्क्वायर फीट के बेस पे एक सौ बीस ले लीजिए हैं या सेवेंटी ले लीजिए, जितनी आपकी लेबर है। अगर हमने इन सबको प्लस किया तो आपका आता है सेवन फाइव नाइन फोर। तो जब हम इसको स्क्वायर फीट में कन्वर्ट करेंगे तो nine two nine zero three point four से डिवाइड करेंगे तो इससे हमारा आएगा सात सौ पाँच पॉइंट बावन। ये कॉस्ट प्राइस होगी, इसमें आपने प्रॉफिट भी नहीं जोड़ा है और इसमें अभी आपका जीएसटी भी नहीं लगा है और आपकी फिक्स्ड कॉस्ट भी नहीं लगी है।
तो 705 में जब आप, अगर मान लीजिए 15 परसेंट प्रॉफिट लेके आप कोटेशन देना चाहते हैं तो 811 आएगा और उसके बाद जीएसटी लगा के 18 परसेंट नौ सौ सत्तावन आएगा, जो कि जीएसटी आपने ये जब आपने मटेरियल लिया होगा तो जीएसटी दिया होगा हर एक मटेरियल का। तो जब यहाँ पे आप कॉस्ट में लगाएंगे, क्योंकि जब आपने ये जो वैल्यूज़ लिखी हुई है ना ये सारी, ये विदाउट जीएसटी के रेट लगा के ये निकली है, तो इसलिए आप लास्ट में जीएसटी एक साथ लगा लें तो भी आपका बराबर आएगा, क्योंकि विद जीएसटी के साथ कन्फ्यूज़न हो जाएगा आपको। और फिर इसमें आप फिक्स्ड को जोड़ते हैं तो हज़ार रुपये आ जाएगी स्क्वायर फीट। तो हज़ार रुपये स्क्वायर फीट जब आपकी कॉस्ट आएगी तो आप कंफ्यूज मत होइए अगर आपको मार्केट में इससे कम रेट दिख रहा है तो, क्योंकि ऐसा होता है कि लोग कम दे रहे होते हैं, वो आपको अंदर की बात जो हमने बाकी वीडियोस में क्वालिटी वगैरह में कवर करी है उससे आपको पता लगेगा कि लोग फिर क्या चीज़ें गायब करते हैं अगर कस्टमर उनको प्राइस राइज करता है तो। बट हमारा सजेशन ये रहेगा कि हमेशा फेयर रखना और जो सही रेट आ रहा है अगर कुछ कन्फ्यूज़न होगा तो कस्टमर को बता देना कि भैया ये रेट से कम में अगर मिल रहा है तो कुछ प्रॉब्लम है, कुछ चीज़ें क्वालिटी में कंप्रोमाइज़ हुआ है। बाकी आपके कोई क्वेश्चन होंगे तो कमेंट कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।